नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल N K Concepts. तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको TDS कैसे मेजर करते हैं मैं आपको चेक करके दिखा देता हूं और उसके बाद वीडियो में आपको बताऊंगा कि कम TDS के क्या नुकसान है या ज़्यादा TDS के क्या नुकसान है, कितना TDS आपके पानी का होना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये है सस्ते वाला TDS meter जो कि दो सौ रुपये में फ्लिपकार्ट अमेजोन पे बड़े ही आसानी से मिल जाता है। तो मैंने भी दो सौ रुपये में इसे मंगा लिया। इसमें तीन बटन आपको देखने को मिलते हैं, सबसे ऊपर होल्ड, बीच में टेम्परेचर और नीचे ऑन ऑफ। तो अगर आपको सीधा सीधा इसको यूज़ करना है तो सीधा सीधा इसमें आप ये काम कर सकते हैं। इसमें जो ऑन ऑफ का जो बटन है तो उससे सबसे पहले ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद आप जीरो जीरो रीडिंग देख लीजिए, यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं होनी चाहिए। तो सीधा का सीधा आप इसे किसी भी पानी में डिप कर दें। डिप करने के बाद एक रीडिंग इसमें आ जाएगी जितना भी आपके पानी का TDS है, और होल्ड पर क्लिक जरूर करें, क्योंकि अगर आप होल्ड पर क्लिक नहीं करेंगे ना तो ये रीडिंग पानी से बाहर निकालते अपने आप गायब हो जाएगी। तो मैंने इस रीडिंग को होल्ड कर दिया है, तो मेरे जो नॉर्मल टैप वाटर का जो TDS है दो सौ तिरानवे आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इस तरीके से आप TDS किसी भी पानी का बड़ी आसानी से नाप सकते हैं। तो उसके बाद मैंने किनले का एक पानी की बोतल ली और मुझे मालूम था किनले का जो TDS होता है वो 20 या 30 के आसपास होता है, ज़्यादा से ज़्यादा 50 होगा, इससे ज़्यादा इनका TDS कभी भी पैकेज drinking water का होता ही नहीं है। तो मैं काफ़ी श्योर था कि इसका भी 20-30 ही निकलेगा। तो मैंने वापस से क्या किया, उस रीडिंग को हटाया, जो ऑलरेडी रीडिंग थी फिर वापस से आपको होल्ड पे दबाना पड़ेगा, वो रीडिंग हट जाएगी। तो मैं क्या करता हूँ, इस पानी में डिप करने के बाद मैं वापस से होल्ड पे क्लिक करता हूँ और जो रीडिंग आप देख सकते हैं 168। तो ये रीडिंग देखकर मैं काफ़ी शौक था। तो इतना शौक था कि मैंने क्या किया, उस पानी को दोबारा से नीचे डाल दिया और मैंने दोबारा से उस बोतल में से फिर से पानी लिया, क्योंकि मुझे यार इतना डाउट आया क्योंकि इतना हायर TDS किसी पैकेज drinking water का हो ही नहीं सकता है। तो मैंने क्या किया दोस्तों, दोबारा से रीडिंग ली और दोबारा से जैसे ही मैं इसमें डिप करता हूँ, डिप करने के बाद जैसे ही मैंने देखा कि यार जो वैल्यू है वही 165, 156 के आसपास आ रही है, तो इतना हायर TDS यार इस पानी का कैसे हो सकता है। तो पैकिंग वाले पानी का इतना हायर TDS होना एक बहुत ही बड़ी बात थी। तो इससे दो पॉसिबिलिटी थी, या तो मेरा TDS meter ही ख़राब है या वो पानी की बोतल ही नकली है। तो मैंने वीडियो को वहीं रोक दिया क्योंकि इतना हायर TDS होना पॉसिबल नहीं था किसी पैकिंग वाले पानी का। तो मैंने थोड़ी सी और रिसर्च की, मैंने कस्टमर केयर में फ़ोन किया, कोका कोला को कॉल किया और मुझे वहाँ से पता चला इतने हायर TDS होने का रीज़न क्या है। तो दोस्तों, ना तो मेरा मीटर ख़राब था, ना वो बोतल नकली थी। असली रीज़न ये है कि गवर्नमेंट की रिसेंटली कुछ गाइडलाइंस आई हैं TDS के रिगार्डिंग में। जितने भी पैकिंग वाले पानी में आपको जो मिलते हैं मार्केट में, एक्वाफिना, किनले और अदर अदर जो डिफरेंट ब्रांड्स होते हैं, उनको गाइडलाइन इशू की गई है कि आप अपना TDS 150 से 300 के बीच में रखिए। तो 300 तो कोई रखेगा नहीं, सीधी सी बात है, पानी का टेस्ट इतना ख़राब हो जाएगा, किसी को पानी अच्छा लगेगा ही नहीं। तो कंपनी ने ये डिसाइड किया कि 160, 62, 65, 70 के आसपास ये लोग अपना TDS रखेंगे। तो जनवरी से जितने भी पानी आप खरीदेंगे वो आपको 150 से ऊपर और 300 से नीचे TDS के आपको देखने को मिलेंगे।
तो दोस्तों अगर मैं बात करूं डब्ल्यू एच ओ की, तो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग कोई भी ऐसी स्टडी उन्होंने की ही नहीं है, इतनी डिटेल में कोई स्टडी हुई ही नहीं है कि जिसमें आपको बताया जा सके कि कितना TDS आपके लिए सही होता है। फिर भी नॉर्मली कुछ ऑर्गेनाइजेशन, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी स्टडी की है, उसमें बताया गया है कि लोअर TDS और बहुत ही ज़्यादा हायर TDS आपके लिए ठीक नहीं है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर मेरे हिसाब से जैसा मैंने स्टडी देखी है अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन की, अलग अलग एन जी ओज़ की, तो मैं बता दूं आपको 100 से 200 के बीच में जो TDS है वो आपके लिए बिल्कुल अच्छा है। अगर आप अपना TDS 500 भी रखेंगे तो कोई आपकी हेल्थ को नुकसान ज़्यादा नहीं होने वाला है। बट दोस्तों ज़्यादा TDS में दिक्कत क्या होती है कि आपने देखा होगा कि आपका गीजर है, कुछ सालों में रस्टी होने लगता है, ख़राब होने लगता है। अगर आपके एरिया में खारा पानी आता है तो खारे पानी का TDS होता है वो ज़्यादा होता है। तो जितना ज़्यादा खारा पानी होगा, वैसे खारापन जो होता है वो होता है नमक की वजह से होता है, मगर वो उसमें घुला होता है ना, तो TDS meter से आप उसे चेक करेंगे तो वो भी उसमें काउंट कर लेगा वो। तो दोस्तों खारे पानी की वजह से और ज़्यादा हायर TDS वाले पानी की वजह से कई बार आपकी जो पाइपलाइन है, आपका गीजर है, आपके नल है, वो एक तरीके से वाइट वाइटिश स्केलिंग जमने लगती है उनके ऊपर, या फिर वो जंग खाने लगते हैं, तो ये थोड़े से नुकसान होते हैं। अगर आप अपना TDS को 200 से नीचे रखेंगे और 100 से ज़्यादा रखेंगे तो आपको टेस्ट भी प्रॉपर मिलेगा और, और आपके जो जितने भी हैं घर के अप्लायंसेज हैं, जितने भी आपके इक्विपमेंट हैं, वो ख़राब नहीं होंगे जहाँ पर आप पानी का यूज़ करते हैं। और उसके अलावा कुछ आपको नेट पर इस तरह की लिस्ट देखने को मिल जाएगी कि भाई इतना TDS आप रखिए, इतना पुअर है, इतना फेयर है, इतना एक्सलेंट है, इतना गुड है, और इससे ज़्यादा आपका 1200 से ज़्यादा आपका ख़राब होता है। तो इस तरह की काफ़ी लिस्ट आपको देखने को मिलेगी, मगर किसी भी बड़ी हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ऐसा कोई डाटा डिक्लेयर नहीं किया है, ना ही कोई ज़्यादा स्टडी की है। हाँ, नमकीन पानी के ऊपर काफ़ी स्टडीज़ हुई हैं, बट नॉर्मल जो अपना पानी होता है जिसका TDS हाई होता है, मिनरल्स की क्वांटिटी जिनमें ज़्यादा होती है, तो ऐसी कोई स्टडी परफॉर्म नहीं की गई है। और मेरे पर्सनल आपको रिकमेंडेशन है, अगर आपको अपने पानी का जो टेस्ट है, मार्केट में जो बोतल वाटर आता है बिल्कुल वैसा चाहिए, और आपको मिनरल्स से भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना, यानी TDS बहुत कम भी नहीं करना और आपको टेस्ट भी अच्छा चाहिए, तो मेरे हिसाब से आप हंड्रेड के आसपास रखिए TDS, आपके पानी का टेस्ट भी अच्छा होगा और आपको मिनरल्स भी उसमें मिल जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसे लगी जरूर बताइए, अगर वीडियो पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।